हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। सो आज की वीडियो में ये Eid slash wedding guest makeup look share करने वाली हूँ। और मैंने पिछली वीडियो में बोला था कि मैं आपके साथ में थोड़ा सा बोल्ड और ड्रामेटिक मेकअप लुक शेयर करूँगी, सो दैट इज़ वाई ये मेकअप लुक मैं लेकर आई हूँ। अगर आप बहुत ही सिंपल सोबर मेकअप लुक करना चाहते हो ना, तो मैंने इसके पहले एक वीडियो शूट किया है Eid का, वो आप ज़रूर से चेकआउट करना। वेल, चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा मेकअप। तो सबसे पहले मैंने अनमा ब्यूटी के लेंसेज पहन लिए और उसके बाद मैं मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ वाव स्किन साइंस का। ये लेंसेज है ना, बहुत ज़्यादा ही कंफर्टेबल लेंसेज है। मैंने इसका फुल रिव्यू भी किया था एंड यही एक लेंसेज है जिसको लगाने पे मुझे उतना ज़्यादा पानी नहीं आता आँखों से जितना बाकी लेंसेज से आता है। ऑल राइट, तो फिर उसके बाद मैंने मामा अर्थ की bye bye dark circle cream लगाई, जो कि एक आई क्रीम है। तो बहुत ज़्यादा ड्राई ड्राई से हो जाता है ना अंडर आई के नीचे में, तो वो क्रीम लगाया। उसके बाद में ये जो प्रोडक्ट है ये मार्स कॉस्मेटिक का प्रोडक्ट है और ये मेरा फर्स्ट इम्प्रेशन है। तो इसके अंदर में क्या होता है ना, कंसीलर और हमारा जो प्राइमर है वो एक ही साथ मिलता है। तो मैंने पहले प्राइमर अप्लाई कर लिया एंड then concealer लिया। सो मैं थोड़ा सा कंफ्यूज थी कि ये मेरे शेड पे जाएगा नहीं जाएगा। शेड दिखने में तो सेम ही लग रहा था, मतलब आप देखोगे तो मेरी स्किन पे कुछ भी नहीं लग रहा है, but because I have some here and there spots, acne के स्पॉट्स वगैरह है, तो उसकी वजह से ना थोड़ा सा फेस पे वाइट कास्ट टाइप में लग रहा था और स्पॉट नहीं भी है तो भी थोड़ा सा वाइट कास्ट काइंड ऑफ इसका टेक्सचर लगा मुझे। तो मुझे ये उतना अच्छा नहीं लगा। और प्राइमर की बात करूँ तो प्राइमर भी मतलब उतना कुछ ख़ास प्राइमर नहीं लगा। तो मुझे थोड़ा सा यूनिक प्रोडक्ट लग रहा था कि टू इन वन है, एक साथ ही दोनों प्रोडक्ट आ जाते हैं, पैसे बच जाते हैं, बट मुझे उतना खास नहीं लगा, तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगी। This is my first impression, हो सकता है बाद में यूज़ करने पे कुछ टेक्निक पता चल जाए। तो मैंने फिर उसको स्किप कर दिया और मैंने ये स्विस ब्यूटी का कवर स्टूडियो पैलेट लिया जिसमें एट शेड्स आते हैं एंड इसको आप, इसमें आपको ऑरेंज और पीच और ग्रीन कलर भी मिल जाते हैं। तो मैंने थोड़े डार्क कलर से अपने जो डार्क जो अपने स्पॉट्स थे ना उसको हाइड कर लिया। और मैं, मेरी आदत है मैं पहले कंसीलिंग करती हूँ सो that मेरे स्पॉट्स हाइड हो जाए, क्योंकि अगर मैं डायरेक्टली फाउंडेशन लगाती हूँ ना तो वो थोड़ा सा मुझे अलग सा ही लगता है। तो मैं हमेशा, आपने देखा होगा कि मैं एक अलग अलग काइंड ऑफ चीज़ें करती हूँ। देन मैं यूज़ कर रही हूँ इबा कॉस्मेटिक का मस्ट है फाउंडेशन, और ये सारा का शेड वगैरह ना मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। कोई भी प्रोडक्ट लेने में इंटरेस्टेड हो तो आप चले जाना वहाँ पे और ले लेना। खैर, तो मैं ये बता दूँ कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल पे नए होना तो सब्सक्राइब करना। और आप मुझे मोर अपडेट्स के लिए और मुझसे अगर आप डीएम में बात करना चाहते हो ना तो मैं Instagram पे हमेशा अवेलेबल रहती हूँ, आप मुझे वहाँ पे भी डीएम कर सकते हो। ऑल राइट, तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मार्स कॉस्मेटिक का ये हाईलाइट, सॉरी हाईलाइटर नहीं, हाँ हाईलाइटिंग कंसीलर।
सच अ बैड शेड। बहुत से लोगों को ये कंसीलर पसंद है। ये एक सेल्फ सेटिंग ड्राई कंसीलर है। तो मुझे आ, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि मैंने गलत शेड लिया है, इसीलिए मेरे डार्क सर्कल और ऊपर होके दिखते हैं। तो पर जैसे मैंने बताया कि मैं नो बाय प्रोडक्ट पे चल रही हूँ, तो मैं कुछ प्रोडक्ट्स बाय नहीं कर रही हूँ, जो भी है वैसा ही उसको यूज़ कर रही हूँ। तो अभी देखो यहाँ पे इसने जो है मेरे डार्क सर्कल्स के जो सॉकेट है उसको और ज़्यादा एनहांस कर लिया है और थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, वाइट कास्ट लग रहा है। बट डोंट वरी गाइज, अगर हमारे पास में कोई रॉन्ग शेड भी है तो भी हम उसको लगा लुगा के कैसे तो भी ठीक कर ही लेंगे। यहाँ पे मैंने लिया है बनाना पाउडर जो कि है ब्लू हेवन का, मैं काफ़ी ज़्यादा यूज़ करती हूँ। मैंने अपने ब्यूटी स्पॉन्ज में उसको लिया और डैप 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 कर लिया अंडर आई के नीचे। तो येलो कलर अगर वाइट कलर के ऊपर लगाए तो देखो कलर करेक्ट कर दिया और देखो वो जो जो बहुत ही अलग सा सॉकेट दिख रहा था वो नहीं दिख रहा है। तो आपने हमेशा ध्यान रखना है कि आप समर्स में पाउडर से मेकअप को सेट ज़रूर करें, क्योंकि ना नहीं तो क्रीजिंग पड़ेंगी और मेकअप बह जाएगा। तो देखो अभी कितना अच्छा लग रहा है। तो येलो बनाना पाउडर क्या करता है ना, ये करेक्शन करता है। तो इसीलिए आप लोग येलो पाउडर पे, अगर आप बिगिनर हो तो येलो बनाना पाउडर पे इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि ना अगर आपका मेकअप here and there ख़राब भी हो जाता है, मतलब आप गलत शेड वगैरह ले लेते हैं, तो ये थोड़ा सा आपके मेकअप को बरोबर कर लेगा, बैलेंस आउट कर लेगा। उसके बाद मैं ऑफ कोर्स हमारी आईब्रोज फिल करूँगी। आईब्रोज़ के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का आईब्रो डिफाइनर, और ये भी काफ़ी सस्ता है, सत्तर अस्सी रुपये का ही है। काफ़ी चीप चीप प्रोडक्ट्स और अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स आ गए हैं मार्केट में, ये उसमें से एक है, बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे ये मास्क कॉस्मेटिक्स का आई शेडो पैलेट लिया है मैंने। मैंने एक बार वन ब्रांड मेकअप ट्यूटोरियल के लिए ये सब कुछ लिया था, जो कभी कर नहीं पाई मैं, क्योंकि आप लोग मेरे मेकअप वीडियो देखते ही नहीं थे यार, क्या हो गया था आप लोगों को। खैर, तो यहाँ पे से मैंने एक कलर्स तो मुझे नहीं सब पता है कौन से कलर होते हैं, कलर को एक्सप्लेन करने में मैं बहुत बुरी हूँ। तो जो कलर दिखाया है वो कलर ले लिया है और बहुत हल्का हल्का सा जैसे डस्ट ऑफ करते हैं round and round circle direction में मैंने इसको अप्लाई किया। एंड उसके बाद में मैंने थोड़ा सा जो है उससे डार्क कलर लिया जो कि एक ब्राउन कलर था, और उसको आउटर भी पे थोड़ा सा लगा के हल्का सा ब्लेंड आउट कर लिया। ज़्यादा कुछ तामझाम नहीं किया है, एक बिगिनर फ्रेंडली मेकअप लुक है ये। इसके बाद क्या करना है, सब कुछ अच्छे से ब्लेंड कर देना है ताकि ना वो ऐसे एक लाइन दिखती है और एक ऐसा पैच दिखता है ना, वो ना दिखे बस। उसके बाद मैंने लिया है ब्लू हेवन का ये आई शेडो, क्या बोलते हैं, ग्लिटर आई शेडो बोलते हैं ना इसको, ये मेटेलिक आई शेडो बोलते हैं, ये लिया है। ये काफ़ी अच्छा कलर है, बट मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप सेम ले लो करके, क्योंकि ना ये आंखों के ऊपर थोड़ा सा स्टिकी स्टिकी सा लगता है, तो ये मैंने अप्लाई कर लिया और ना पता नहीं क्यों मैं बहुत ज़्यादा ऑब्सेस हो गई थी अपने मेकअप को लेके, आई मेकअप को लेके। ये रियल में इतना खूबसूरत लग रहा था ना, मैं क्या बताऊँ आप लोगों को। इसकी जो ग्लिटर पार्टिकल्स है ना, ये बहुत अच्छे लग रहे थे, बट ना थोड़ा सा चिकट मतलब इसे स्टिकी सा लग रहा था, तो वो मुझे अच्छा नहीं लग रहा। बाकी सब तो ओवरऑल मेकअप और कलर पे ऑफ बहुत अच्छा था। उसके बाद एक स्केच पेन लाइनर लिया है मैंने एंड अपने आईलाइनर लगा लिया, तो बड़ी मशक्क़त के बाद लगा है। उसके बाद मैंने जो ऊपर आँखों पे लगाया था ना, वही कलर लेके मैंने लोअर लैश लाइन को भी कलर कर लिया अपने। एंड इसी में एक ब्लश भी है, तो दो ब्लश मिल जाएंगे इस पैलेट में। तो काफ़ी पिगमेंटेड पैलेट है वैसे, ये मैंने देखा है, ब्लश भी काफ़ी पिगमेंटेड है, तो आप इसी में से ब्लश लगा सकते हो। बिगिनर हो तो ऐसा ही कोई पैलेट इन, में इन्वेस्ट करो जिसमें ज़्यादा एक ही साथ में हो, मतलब ब्लश, हाइलाइटर, कॉन्टोर। और कप्स एंड लैशेज़ का इंचेंटिंग पैलेट तो बहुत ही सही है, उसमें तो बहुत सारे कलर्स भी है। ऑल राइट, तो उसके बाद में मैं क्या कर रही हूँ ना, थोड़ा सा हाईलाइट कर लिया, ब्लू हेवन के कॉन्टोर से कॉन्टोर कर लिया, लिपस्टिक अप्लाई किया है मैंने स्विस ब्यूटी की, ये रेड बहुत ही अच्छा रेड शेड है, ये बहुत पसंद है मुझे ये रेड शेड। बट लिपस्टिक जो है वो ना, मतलब अगर ज़्यादा आपको थोड़ा सा भी ऑयल वगैरह आप कुछ खाते हो ना तो बह जाएंगी, इस टाइप की है। तो मुझे यहाँ पे थोड़ा सा कम लग रहा था कुछ तो भी आई मेकअप में। तो मैंने क्या किया ना, फिर मुझे ऐसा लगा कि मेरा आई मेकअप ना लिप्स, मतलब मेरी लिपस्टिक जो है मेरा आई मेकअप को छुपा रही है। तो मैंने आई मेकअप में उसके पहले मैंने क्या किया, पहले तो हाइलाइटर लगा लिया, क्योंकि मुझे याद आया कि मैंने हाइलाइटर नहीं लगाया है, तो हाइलाइटर लगा लिया। तो ये हाइलाइटर फ़ैन ब्रश से उतना अच्छे से नहीं लग रहा था, सो फिंगर की हेल्प से और इस टाइप के ब्रश से मैंने हाइलाइटर लगा लिया, क्योंकि ये पाउडर हाइलाइटर नहीं था, एकदम चंकी चंकी वाला हाइलाइटर नहीं था, इसलिए वो उस ब्रश से नहीं लग रहा था। उसके बाद मैंने क्या किया ना, वो जो ब्राउन कलर था ना उसको मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया और अपने आउटर व्यू पे थोड़ा सा ऐसे प्लेस कर दिया, तो ताकि एक डेप्थ मिले और लिपस्टिक को ना कॉन्ट्रास्ट अच्छे से मिले और कलर थोड़ा सा उभर के दिखे। मेरा लिपस्टिक जो है ना वो थोड़ा अलग लग रहा था और आई मेकअप अलग लग रहा था। अब आप देखोगे ना तो लिपस्टिक और आई मेकअप थोड़ा सा ठीक ठीक लग रहा है। यहाँ पे मैंने लैशेस लगा लिए हैं और मस्कारा, जैसे कि मैंने अच्छे से अपने प्रोडक्ट्स को ख़त्म कर लिया है, तो प्रोडक्ट्स अभी एक्सपायर भी हो रहे हैं, ख़त्म भी हो रहे हैं। तो ये जो एक चीप सा मस्कारा था जो मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, तो उसी से मैंने थोड़ा सा अपने पूरे आ, क्या बोलते हैं लैशेस को कोट कर लिया। And here is my final look. तो आप इसको Eid के मौके पे भी कर सकते हो, as a wedding guest makeup look भी कर सकते हो, इयररिंग्स वगैरह मिक्स एंड मैच कर सकते हो। काफ़ी अच्छा मेकअप लुक था। अगर आप इसको ट्राई और रिक्रिएट करते हो तो प्लीज़ मुझे टैग करना। Bye bye.